सवाल सीएए का इसलिए भी है कि जिन लोगों ने देश को आज़ादी दिलाई, राष्ट्रपिता महात्मा गांधी, बाबा भीमराव अंबेडकर जी, जिन्होंने इस देश को इतना शानदार और सुंदर संविधान दिया, हमारा देश, हमारी धरती कभी भाषा के नाम पर या धर्म के नाम पर कभी भेदभाव नहीं किया होगा। ये जो धर्म के लेकर के भेदभाव नागरिकों के साथ होगा, उसका विरोध एक एक भारतीय कर रहा है। हम उन्हीं से जानना चाहते हैं कि आखिरकार अपने वोट के लिए क्या भारत की आत्मा को खत्म कर देंगे? आप अपने वोट के लिए समाज में खाई पैदा कर देंगे? ये प्रदेश वो है जहां की जनता ने देखा है और इन्हीं भारतीय जनता पार्टी की भाषा में सुना है। याद कीजिए, वो कहा गया था कब्रिस्तान और शमशान, यही भारतीय जनता पार्टी की भाषा थी, दिवाली और रमजान। भारतीय जनता पार्टी संविधान से इसलिए खिलवाड़ कर रही है क्योंकि उसके पास बहुमत है। बहुमत से आम लोगों की आवाज को नहीं दबाया जा सकता और लोकतंत्र उतना ही मजबूत होगा जितनी आवाज उठेगी, विपक्ष जितनी बात रखेगा। इसलिए जहां तक सवाल डंके की चोट पर और बहस का है, हम तो कहते हैं भारतीय जनता पार्टी के लोगों से कि आप जगह तय कर लें, भारतीय जनता पार्टी के लोग मंच तय कर लें और भारतीय जनता पार्टी अपने प्रिय चैनलों को भी बुला लें, भारतीय जनता पार्टी अपने प्रिय एंकरों को भी बुला लें और विकास पे बहस कर लें कि जब चाहें हम समाजवादी लोग उनसे बहस करने के लिए तैयार हैं। हम बहस करने के लिए तैयार इसलिए भी हैं कि विकास समाजवादियों ने किया है और करके दिखाया है। तीन साल से जो हमारे बाबा मुख्यमंत्री जी बैठे हैं, जो इनका काम है वो भी नहीं कर पाए। बाबा मुख्यमंत्री जी कम से कम हमारे किसानों को जानवरों से बचा लेते। तीन साल में हमारे बाबा मुख्यमंत्री किसानों को भी नहीं बचा पाए। इसलिए जगह तय कर लें, हम विकास पे बहस करने के लिए तैयार हैं। और याद रखें, देश berozgaari में फंस गया है। इतने बड़े पैमाने पे berozgaari कभी नहीं आई होगी।
कभी एक समय मैंने जब क्रांति रथ चलाया था, कहा था कि इस देश में केवल berozgaari नहीं बढ़ी है, अगर यही हालात रहे, चीजें नहीं बदली तो बेरोजगार बाप की भी संख्या बढ़ जाएगी। और अब तो लोग आत्महत्या करने लगे हैं। किसान के बाद अब नौजवान भी आत्महत्या करने लगा है। अर्थव्यवस्था कहाँ पहुँच गई है उस पर बहस नहीं करना चाहते हैं कि अर्थव्यवस्था कहाँ पर है। नौकरियों के सवाल पर नहीं बहस करना चाहते हैं, नोटबंदी के सवाल पर नहीं बहस करना चाहते हैं। इसलिए हम कहना चाहते हैं कि जहाँ चाहे वहाँ विकास पे बहस करना चाहें, हम समाजवादी लोग तैयार हैं।
आपके ऊपर व्यक्तिगत आपके ऊपर व्यक्तिगत टिप्पणी किया गया है, कहा गया कि पहले पढ़ लिख लिया करें और ज्यादा अगर विपक्ष मतलब बोला सीए के बारे में बोला जाए।
देखिए, अब तो आप भी मान गए होंगे कि थोड़ा बहुत पढ़े लिखे हैं, पांच मिनट से ज्यादा बोल दिए हैं और बिना कागज देखे। अरे ये जो डराने की बात क्यों करते हो, डराने की बात क्यों करते हो? अभी कुशीनगर से एक आया था पेंटर, अरे एक ऐसो को कह दो ये सिपाही खड़े हैं, ये हमारी जेब में रख देंगे गांजा, हमें बंद कर दो अभी। क्या बड़े लोगों की जरूरत है इसमें? कोई बड़े अधिकारियों की जरूरत है क्या? एक पेंटर, जो पेंटर था, अपना जीवन यापन कर रहा था, बताओ उस पर गांजा लगा करके जेल भेज दिया कि नहीं भेज दिया? और फिर अगर देश के, देश के इतने बड़े नेता हैं तो कम से कम इस बात की तो बहस करते कि आखिर उत्तर प्रदेश में फेक इनकाउंटर्स कैसे हो रहे हैं। कम से कम इस बात पे तो सोचते कि देश में सबसे ज्यादा कस्टोडियल डेथ अगर कहीं हो रही है तो उत्तर प्रदेश में हो रही है। कम से कम इस बात पे तो सोचते कि सबसे ज्यादा notice national human right commission को मिले हैं, यहां पर सबसे ज्यादा नोटिस मिले हैं। और फिर दुखी इसलिए हैं भारतीय जनता पार्टी के लोग कि कुछ दिन पहले पुलिस भवन देख लिया था, इतना सुंदर पुलिस के लिए भवन नहीं बना था, ये भी नाराजगी है। और ये भाषा देश के राजनेता की नहीं हो सकती है।
अखिलेश जी, आप भाषा पे सवाल उठा रहे हैं, उन्होंने कहा कि विपक्ष की भाषा, आप लोगों की जो भाषा है वो पाकिस्तानी प्रधानमंत्री इमरान खान की।
तो आप अखिलेश यादव को सुन रहे थे, जिन्होंने सीधा सीधा बीजेपी पर निशाना साधते हुए कई बड़े बयान दिए। लगातार सीए को लेकर विपक्ष विरोध कर रहा है, ऐसे में अखिलेश यादव ने भी कई बयान दिए। berozgaari का मुद्दा उठाया है, नौजवान आत्महत्या कर रहे हैं, ये भी कहते नजर आए अखिलेश यादव। देश berozgaari में फंस गया है, ऐसा अखिलेश यादव का कहना है। साथ ही साथ लगातार देश भर में जिस तरीके से सीए को लेकर विरोध हो रहा है, उसमें अखिलेश यादव का कहना है कि हम बहस करने को तैयार हैं।